Hello everyone, myself Sourabh Agrawal, your IIT-JEE NEET and Foundation faculty. तो आज अपन एक क्वेश्चन करेंगे जिसमें एक डिस्क में पूरी चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है और उसके एक पॉइंट में, सर्कमफेरेंस के एक पॉइंट में अपन को पोटेंशियल निकालना है, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल, और इसका रेडियस है आर। तो कैसे निकालेंगे, प्रॉपर मैं आपको इसका पूरा सॉल्यूशन देने वाला हूं, तो लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है। तो देखो, किसी एक पॉइंट चार्ज क्यू के कारण आर डिस्टेंस दूर में जो पोटेंशियल होता है वो होता है के क्यू बाई आर, और ये स्केलर क्वांटिटी होता है। स्केलर क्वांटिटी मतलब इसके पास कोई डायरेक्शन नहीं है, तो ये अच्छी बात है, अपन को इंटीग्रेट करते समय, पोटेंशियल निकालते समय आसानी होगी क्योंकि स्केलर है तो डायरेक्ट ऐड करना है, डायरेक्शन का कोई लफड़ा ही नहीं है कि नहीं। तो सबसे पहले अपन को क्या करना है, इसमें पूरे में चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है और हर पॉइंट का डिस्टेंस अलग है इस पी से। देखो, इस पॉइंट का डिस्टेंस बोलेंगे तो अलग, इस पॉइंट का डिस्टेंस बोलेंगे तो अलग, सारे पॉइंट का डिस्टेंस अलग है। तो कैसे निकाले पोटेंशियल, है कि नहीं। तो आपको ये तो पता चल गई कि छोटा छोटा टुकड़ा करना है और फिर उन सबका पोटेंशियल निकाल के ऐड करना है, जो काम कौन करके देता है, इंटीग्रेशन। तो ये तो चमक गया भाई साहब कि इंटीग्रेशन करना है, तो इंटीग्रेशन के लिए तोड़े कैसे, फिर जोड़े कैसे। तो चलो देखो तोड़ना कैसे है। पी पॉइंट से एक्स डिस्टेंस दूर सर्कुलर एक पतली सी स्ट्रिप मान लो, एकदम पतली भैया, बहुत पतली है ये, point zero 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 one metre की, ठीक है। बनाने के लिए बड़ी बना दिया मैंने, थोड़ा मोटा बना दिया समझने के लिए, बट ये है बहुत पतली। अब एक बात बताओ, इस पूरे स्ट्रिप में कहीं पर भी अगर मैं चार्ज लूं तो उसका डिस्टेंस एक्स ही होगा इस पॉइंट से, क्योंकि सर्कुलर है ना, एक सर्कल में जो सर्कमफेरेंस होता है उसका सेंटर से डिस्टेंस बराबर होता है। तो इस पॉइंट का भी एक्स डिस्टेंस, इस पॉइंट का भी पी से एक्स डिस्टेंस, इस पॉइंट का भी पी से एक्स डिस्टेंस, सबका डिस्टेंस एक्स। तो मतलब इस पूरे चार्ज का जो पोटेंशियल यहां पर होगा वो होगा के क्यू बाई एक्स। तो इस पूरे का चार्ज निकालना है, कैसे निकालोगे? अरे भैया सिग्मा तो दिया हुआ है, चार्ज डेंसिटी है कि नहीं, तो सिग्मा दिया हुआ है, तो सिग्मा को अगर अपन एरिया से मल्टीप्लाई कर दें, ये सिग्मा क्या दिया हुआ है, कूलम पर मीटर स्क्वायर, पर मीटर स्क्वायर का में जो चार्ज है वो दिया हुआ है। तो अगर मैं इसको एरिया से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास ये पतली सी जो ब्लू कलर की स्ट्रिप है उसका चार्ज आ जाएगा। तो सिग्मा इंटू एरिया कैसे निकालोगे? एरिया निकालने के लिए आपको ये लेंथ चाहिए, ये curved length into dx. Dx पता है, कर्व्ड लेंथ निकालेंगे। कर्व्ड लेंथ कैसे निकालेंगे, खुद सोचो। जब भी ये एंगल थीटा होता था और ये रेडियस आर होता था तो ये कर्व्ड लेंथ होता था आर थीटा। याद आ रहा है क्या? मैथमेटिक्स इन्वॉल्व है इस क्वेश्चन में, बिना गणित के नहीं होगा, ठीक है। तो आर थीटा होता था, तो यहां पर टोटल कितना थीटा है, टू थीटा, और आर क्या है यहां पर, एक्स। तो ये जो लाइन है वो लाइन कितनी हो जाएगी, जो कर्व्ड लेंथ है वो कितनी हो जाएगी, two theta x into dx. ये पूरा आपके पास हो गया एरिया, ये पूरा क्या हो गया, एरिया, और ये पूरा क्या हो गया आपके पास, ये पूरा हो गया चार्ज, छोटा सा चार्ज dq।
क्लियर? अब इस पूरे चार्ज के कारण P पॉइंट में जो पोटेंशियल है वो कितना होगा, K Q by R, K Q by R। तो देखो भाई साहब क्या लिखेंगे, K Q, Q is your sigma two theta x dx upon R is your x। अब इसका इंटीग्रेट कर देंगे, कहां से कहां तक, x, x कहां से कहां तक वेरी कर रहा है, जीरो से r। ये पूरा x, जब ये x यहां पर छोटा होगा तो एक सर्कुलर रिंग यहां पर होगी, x जैसे जैसे बढ़ता जाएगा तो बड़ी बड़ी सर्कुलर रिंग्स होते जाएंगी। तो ये x कहां तक वेरी कर रहा है, जीरो से two R। Are you getting my point? Zero से टू आर डायमीटर तक ना, पूरा ये यहां पर इस एंड पॉइंट तक कर रहा है। तो इस पूरे को इंटीग्रेट करना है जिसमें ये x ने x को मार डाला, तो ये आ जाएगा पोटेंशियल। अभी भी कहानी खत्म नहीं हुई है मेरे दोस्त। देखो यहां पर दो दो वेरिएबल है, कौन कौन से वेरिएबल है, थीटा और dx। वेरिएबल है थीटा और इंटीग्रेट करना है dx के टर्म में, तो एक रिश्ता और लाना पड़ेगा। ये रिश्ता क्या कहलाता है सोचना पड़ेगा, क्या, किसके बीच में, थीटा और x। अरे खुद बताओ मेरे को मालिक, अगर थीटा वेरिएबल है और x के टर्म्स में इंटीग्रेट करना है तो पॉसिबल है क्या? नहीं है। तो रिश्ता निकाले कहां से? अगेन मैथमेटिक्स, बच्चों की मैथमेटिक्स सोचो। बच्चों की मैथमेटिक्स सोचने के लिए एक लाइन आपको और ड्रॉ करनी पड़ेगी। उसमें क्या होगा, अब ये पूरा आपका डायमीटर बन गया और डायमीटर से किसी भी सरकमफेरेंस में अगर आप एंगल बनाते हो तो वो 90 डिग्री बनता है। सिक्स सेवेंथ में पढ़ा होगा मैथमेटिक्स में, याद आ रहा है ना, सेवेंथ सेवेंथ एट्थ क्लास में पढ़ा होगा। तो ये 90 डिग्री बन गया, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। ये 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 मिला के आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। तो अगर ये आपका टू आर है, ये थीटा है और ये एक्स है, तो आप क्या कह सकते हो, two R cos theta is equal to x. Two R के तो दो कंपोनेंट है, टू आर कॉस थीटा ये और टू आर साइन थीटा ये। तो अपन को इससे मतलब है, ये लेंथ कितनी है, x, this length is your x. तो इस राइट एंगल ट्रायंगल को अगर आप देखोगे तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये लेंथ है आपकी टू आर, ये थीटा और ये एक्स। तो I can write two R cos theta is equal to x. कोई दिक्कत नहीं किसी को भी, पक्का? चलो now two R cos theta is equal to x, तो अपन को क्या चाहिए भैया, dx के जगह चाहिए मैं अपन को वैल्यू, यस और नो। देखो यहां पर अपन को dx की वैल्यू चाहिए कि dx की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करते हैं भाई साहब, इसको डिफरेंशिएट कर डालते हैं। तो टू आर कांस्टेंट है, कांस्टेंट को भाव देने का नहीं। फिर कॉस थीटा, कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, minus sine theta, minus sine theta, और थीटा का differentiation d theta is equal to x का डिफरेंशिएशन dx। तो अब ये dx की जो अपने पास वैल्यू आई, क्या है dx की value, minus two R sine theta d d theta. तो dx के जगह अपन इस पूरे को रिप्लेस कर देंगे। देखो क्या आएगा, ये इक्वेशन थी v की, जिसमें से x और x एक दूसरे को मार डाले थे बेरहमी से, बेरहमी से मार डाले थे, क्या करें, दुख दुख हुआ। चलो तो अब ये dx के जगह अपन को ये वैल्यू पुट करनी है, ये पूरी की पूरी वैल्यू अपन को यहां पर dx में पुट करनी है। तो देखो क्या जाएगा, v is going to be equal to integration of K sigma two theta dx के जगह minus two r sine theta d theta. Yes, अब थीटा कहां से कहां तक, देखो x जब जीरो, x जीरो होगा तो थीटा 90 डिग्री होगा। ये देखो यहां का किसी पॉइंट का बात करोगे तो 90 डिग्री हो जाएगा, तो थीटा चेंज हो रहा है 90 से जीरो। जब ये पॉइंट आ जाएगा, ये पूरा पॉइंट आ जाएगा, तो थीटा एंगल कितना हो जाएगा, जीरो। तो थीटा एंगल कहां से कहां चेंज हो रहा है, 90 से जीरो। तो लिमिट क्या पुट करोगे, पाई बाई टू से जीरो। चमक गया, पाई बाई टू से जीरो लिमिट पुट करी। अब देखो v is going to be equal to your, जो कांस्टेंट है भाव देने का नहीं, याद रखना डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में कांस्टेंट अगर मल्टीप्लीकेशन में है तो भाव देने का नहीं, उसको बाहर निकाल लेना है। तो भाई साहब यहां से बाहर निकाल लेते हैं, किसको किसको, k बाहर आ गया, टू टू जा फोर बाहर आ गया, ठीक है, सिग्मा और आर बाहर आ गया, अंदर क्या बच गया, theta sine theta d theta. भाई साहब पाई बाई टू से जीरो। अब देखो, अब आप बोलोगे सर फिर थीटा और साइन थीटा दोनों आ गया, कैसे करें इंटीग्रेशन? याद करो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में पढ़ाया गया था क्या, बाई पार्ट्स। तो यहां पर बाई पार्ट्स लगाते हैं अपन, थीटा पहला फंक्शन एज इट इज, दूसरे का इंटीग्रेशन, तो साइन थीटा का integration minus cos theta minus पहले फंक्शन का डिफरेंशिएशन, तो थीटा का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, थीटा का आपका डिफरेंशिएशन हो जाएगा वन इंटू साइन थीटा का इंटीग्रेशन, साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा आपका, माइनस कॉस थीटा, तो plus cos theta d theta. Now cos theta का इंटीग्रेशन, कॉस थीटा का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा आपका, साइन थीटा, ठीक है क्या, तो ये आपका हो जाएगा साइन थीटा, तो ये बन जाएगा minus theta cos theta plus sine theta, और वैल्यू कहां से कहां तक, वैल्यू है आपकी पाई बाई टू से जीरो। ओके, और एक माइनस साइन है बाहर, याद रखना बाहर एक माइनस साइन है, ठीक है। चलो तो पहले कौन सी वैल्यू पुट करेंगे भाई साहब, पहले ऊपर वाली वैल्यू पुट करेंगे। देखो जीरो पुट करो तो zero into something is zero, निपट गया भाई साहब पूरा ये। फिर साइन जीरो इज जीरो, तो जीरो पुट करने में सब कुछ जीरो आ गया, माइनस, अब पाई बाई टू पुट करेंगे, पाई बाई टू पुट करोगे तो cos pi by two zero, तो zero into something is zero, ये पूरा जीरो हो गया। फिर यहां पर पुट करोगे तो sine pi by two is one, तो माइनस वन आ गया, और एक माइनस ऑलरेडी बाहर था तो minus one into minus one, minus into minus one कितना हो जाएगा वन, तो मतलब इस पूरे की वैल्यू हो गई one. Integration of theta sine theta d theta pi by two से जीरो, इस पूरे की वैल्यू आ गई वन। तो आपके पास आंसर क्या बच गया, देखो आंसर आपके पास बच गया v is equal to four k sigma r, ठीक है क्या, आपके पास आंसर कितना बच गया फोर के सिग्मा आर। इस पूरे की वैल्यू, ये जो यहां पर था इस पूरे की वैल्यू कितनी आ गई अपनी वन, तो आपका पास आंसर कितना बच गया खाली फोर के सिग्मा आर। अब k की वैल्यू आप one by four pi epsilon naught भी पुट कर सकते हो। देखो अगर मैं k की वैल्यू यहां पर पुट करूं, k की value one by four pi epsilon naught, तो v is equal to four four cut जाएगा, sigma r by pi epsilon naught, इसको भी आप अपना आंसर बोल सकते हो।
ठीक है, मजेदार सवाल था, पूरा आपका मैथमेटिक्स भी यूज हो गया और फिर फिजिक्स का आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट, ठीक है, इंटीग्रेशन भी आपका पूरा यूज हो गया और अच्छा सा अपना आंसर आ गया sigma R by pi epsilon naught. तो अगर ऐसे ही कोई मजेदार क्वेश्चंस में आप, आप फंसे हुए हो, आपको डाउट है, तो जल्दी से Telegram Group या फिर Whatsapp Group ज्वाइन करो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वहां पर अपना डाउट पोस्ट करो। अगर ऐसे ही मजेदार क्वेश्चन होगा तो मैं उसका पूरा ऐसे ही वीडियो सॉल्यूशन डिटेल में आपको बना करके यहाँ पर प्रोवाइड करूंगा। ओके, तो तब तक के लिए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।